ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आप के अचारे बताते हैं आप की राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारे धर्मिंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशी फल ये राशी फले 25 मार्च 2021 गुरुवार का दिन है फालगुन माहा के शुकल पक्ष की एका रशी इसी दिन रहेगी आमल की एका रशी रंग भरी एका रशी इसी दिन मनाई जाएगी जो भक्त जन माताएं बेहने एका रशी का वरत करते हैं उनको इसी दिन एका रशी का वरत करना चाहिए तो सब से पहले आपको और आपके पूरिय परिबार क रंग भरी आमल की एकादशी की बहुत बहुत शुब कामनाय और बधाया तथा द्वादशी तिथी भी इसी दिन विद्धिमान रहेगी अशलेशा नामक नक्षत्र होगा करकर आशी में चंद्रमा विद्धिमान रहेंगे दिशासूल की अगर हम बात करें तो दक्षिन दिसा में रहेंगे इसलिए दक्षिन दिसा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस दक्षिन दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो जीरा खाकर के यात्रा प्रारंब कर सकते हैं राहुकाल जो की दो पहर एक बच कर के तीस मिनिट से प्रारंब हो कर के तीन बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब मांगलिक या नया काम आपको नहीं करना चाहिए देनिक ग्रह गोचर के दी हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जो की मीन राशी में वहीं चंद्रमा जो की करक राशी में मंगल ग्रह वरशब राशी में बुद कुम्ब राशी में देव गुरू ब्रहसपती मकर राशी में शुक्रमीन राशी में शनीदेव मकर राशी में राहू वरशब तथा केतु वरश्चिक राशी में विराजित रहेंगे इस देनिग्रह गोचर के अनुसार वरशब करक सिंग धनू मकर और कुम्ब ये छे राशियां सबसे अधिक भागिशाली रेने वाली है दिन इनके राशी वालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं में स्रासी की इस्थाई संपर्टी प्रापर्टी के लेंद संबंदी गती विडियो में व्यतित होगा और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में लाल फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की ज चांती और मांसिक सुख प्रदान करेगा बच्चों को अपनी पड़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है इसलिए फालतू की गतिविधियों से अपना ध्यान ठाए किसी नजदी की मित्रे या रिस्तिदार से मामूली बात को लेकर के वैचारिक मदवेद अब हम बात करते हैं मितुन राशी की घर में रिष्टदारों का या महमानों का आगमन होगा तो था आपसे विचारों का आधान प्रदान घर के वातावरन को खुष्णुमा बनाएगा अपने महत्तु पूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे युवाओं को पच्चो पर कठोर नियंतरन नरक करके मित्रवत व्यभार रखे इससे आसानीशे वे अपनी समस्याओं के आपके साथ शेयर कर पाएंगे और उपाई के रूप में हरी सबजी का डान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा हम बात करते हैं करकराशी की मन और अंजन और हास परिहास में आपका समय वितित होगा हलका फुलका आराम करने का आउसर भी आपको मिलेगा उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपकी विस्ता बनी रहेगी बच्चों के साथ उन अची प्रकार से परताल अवश्य करें और अपनी वस्तूओं को संभाल कर रखें ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप लड़ू चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफल समर्पन भाव रहेगा किसी सामाजिक गतिविधी में आपका महतुपूर्ण योगदान होने की वजह से आप सम्मानित होंगे कोई अर्थिक परिशानी होने से आपके मित्र आपकी मदद के लिए ततपर रहेंगे परंतु कभी-कभी आपके विचारों में बहुत अधिक व में एक लॉंग या फिर इलाइची खाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की किसी समयच से भी संस्था में आपका विशेस योगदान रहेगा जिस कारण आपको मान सम्मान व यश भी प्राप्ति होगी आपके अपनी व्यक्तिगत काम काफी हद तक सुचारू रूप से संपन होते जाएंगे अटके हुए रुके ह काम भी आपके पूर्ण हो जाएंगे रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त हो सकता है कोई अचानक ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिसका बहुत दिनों से इंतजार था उस कारण से परिवार में अच्छी खुशियां व्याप्त होगी और किसी अंजान व्यक्ति के विवाद में बिलकुल न पड़े क्योंकि उसकी वजह से आपको परिशानिया उत्पन न हो सकती है उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मीठी वस्तु खा कर निकलते हैं तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका निकट संबंदियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाब दायक चर्चा होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन्न हो सकता है काम की अधिक्ता की वजह से स्वभाव में चिर्चड़ापन रहेगा जिसका असर परिवार की विवस्ता को खराब कर सकता है अपन एक जो है सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा और उपाई के रूप में भैवान विष्णु जी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की घर के बड़े बुजुर्गों तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आपका वेतित होगा उनके अनुभवों को आत्म साथ करना आपके जीवन को कुछ सकारात्मक पहलियों से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशास तथा अज्याकारी रहेंगे स्वास्त में हल्की पुल की परिशानी रहने की वजह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे परिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मुक्त रखेगा अर्थिक स्थित में सुधार होगा धनलाब होगा नए काम की आप योजना बनाएंगे तथा जो काम बहुत दिनों से अधूरे या अटके पड़े हैं उनमें भी आपको सुधार महसूस होगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि किसी भी गरीब व्यक्ति को दूद का या दहीं का दान आप करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की राजनितिक गति विजियों से जुड़े मित्र आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगे तथा उनके साथ लाबदायक मुद्दो पर विचार विमर्श होगा समय का भरपूर फाइडा उठाए मरो रंजन संबंदी कारियों में आपका समय बेतित होगा अपने व्यक्तिगत कारियों में किसी बहारी व्यक्ति को शामिल न करे कोई आपकी गतिविधियों का नाजाइस फा जंदिर में कैसर या हल्दी चड़ाएंगे तो आपका डेंड शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की सामाजी कारिकरताओं के साथ उनकी गतिविधियों में पूरा सहयोग क करना आपको महत्वपुन मुकाम हासिल करवाएगा आपके व्यक्तित्व के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे कहीं से कोई ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिससे परिवार में खुशियों का माहौल निर्मित होगा कोई भी योजना बनाने या क्रियानवित करने से प भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्पराशी की अपना अधिक्तम समय आप अपने घर के अठके हुए रुके हुए कारियों में व्यतित करेंगे इस्थाई संपत्ति भूमी भवन वाहन संबंदी कारिय भी आपके संपन्न हो जाएंगे घर कोई चिंता आपको परिशान करेगी कोई खुशकबरी ऐसी मिलने वाली है जिससे आपकी चिंताएं लगभख समाप्त हो जाएगी उपाई के रूप में यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका सुख सुविधा संबध्य कार ये भी आपके पूर्ण हो जाएंगे अधिक समय आप जो है अपने क्रिया कलापों में व्यतीत करेंगे रुके हुए अटके हुए काम आपके परिवार के सायोक से संपूर्ण हो जाएंगे भावनात्मक संबंध और अधिक मजबूत होंगे आपकी जो शंकालू या जित की प्रबत्ती है उसको परिवर्तन करना चाहिए थोड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में छट के उपर पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा और आपका भाग गिशाली अंक एक होगा भाग गिशाली रंग आपका औरेंज होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तर्था भाग गिशाली अंक और भाग गिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यान वर्धक वीडियो को अ